Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous English poetess Christina Rossetti की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है A Birthday. इसे 1857 में लिखा गया था, मगर इसे पब्लिश 1862 में किया गया था उनकी collection Goblin Market and Other Poems में। फ्रेंड्स, ये पोएम 16 लाइंस की है जो कि 2 ऑक्टेव्स यानी 8 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर ऑक्टेव की राइमिंग स्कीम है A B C B D E F E. Friends, इस पोएम की थीम है लव एंड पैशन, जो कि एक बहुत ही कॉमन थीम है इनकी पोएम्स में। पोएम में पोइट जो हैं अपने Birthday को सेलिब्रेट करना चाहती हैं, मगर ये दिन उनका रियल Birthday नहीं है, यानी आज के दिन उनका जन्म नहीं हुआ है, लेकिन आज ही के दिन उनका जो लव ऑफ लाइफ है, जो उनका प्यार है, वो वापस उनकी ज़िंदगी में लौट कर आया है और एक तरह से कहें तो वो रीबॉर्न हुई है, उनका दोबारा जन्म हुआ है। इसीलिए वो आज के दिन को एज A Birthday सेलिब्रेट करना चाहती हैं। फ्रेंड्स, Christina Rossetti एक इंग्लिश पोइट थी और उन्होंने कई थीम्स में पोएम्स लिखी हैं। उनकी बर्थ हुई थी 5 दिसंबर 1830 में और उनकी डेथ हुई थी 29 दिसंबर 1894 में। वो one of the finest Victorian poets मानी जाती हैं और उनकी फेमस वर्क्स में Remember, Goblin Market, When I Am Dead My Dearest, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। My heart is like a singing bird whose nest is in a watered shoot. यानी पोइट यहाँ पर कहती है कि मेरा जो दिल है वो किसी गाती हुई चिड़िया की तरह है, और वो चिड़िया कहाँ है तो ऐसी चिड़िया जिसका नेस्ट यानी उसका घोंसला हो एक वाटर्ड शूट में। फ्रेंड, शूट का मतलब होता है एक थोड़ा बड़ा पौधा, पेड़ से छोटा लेकिन पौधे से बड़ा। तो यहाँ पर पोइट कह रही हैं कि मेरा दिल जो है वो एक ऐसी गाती हुई चिड़िया का है जिसका दिल एक पौधे में है और वो पौधा ऐसा है जिसे वाटर किया गया है, यानी उसमें पानी दिया गया है और वो पौधा अब मजबूत हो चुका है। पोइट खुद को उस शूट से कंपेयर करती हैं और उनके शरीर के लिए वाटर का काम कर रहा है उनके लवर का प्यार। यानी पोइट कहती हैं कि मेरा जो शरीर है वो किसी वाटर्ड शूट की तरह है जो प्यार से भरा हुआ है और मेरा दिल एक गाती हुई चिड़िया की तरह है। यानी हम इन लाइन से ही समझ सकते हैं कि पोइट जो है वो बहुत डीपली इन लव हैं और बहुत हैप्पी हैं।
My heart is like an apple tree whose boughs are bent with the thickest fruit. यानी मेरा दिल एक एप्पल ट्री की तरह है, एक सेब के पेड़ की तरह है, जिसके जो बोज हैं, जो उसकी डालियाँ हैं, वो झुकी हुई हैं विद the thickest fruit. किससे? तो पके हुए फलों से। जब पेड़ों पर फल लगते हैं और वो पक जाते हैं तो क्या होता है, पेड़ों की डालियाँ जो होती हैं वो झुक जाती हैं। तो पोइट कहती हैं कि मेरा दिल भी ऐसे ही एक एप्पल ट्री की तरह है। My heart is like a rainbow shell that paddles in a halcyon sea. अब पोएट कहती हैं कि मेरा जो दिल है वो किसी रेनबो के शेल की तरह है, यानी दूर से जिस तरह से एक रेनबो दिखता है, इंद्रधनुष जिसे हम कहते हैं, बिल्कुल उसकी ही तरह है, जो कि एक हैल्सियन यानी पीसफुल, एक शांत समुद्र में फैला हुआ है। यानी जिस तरह एक शांत समुद्र के ऊपर इंद्रधनुष बनता है, रेनबो बनती है, मेरा दिल भी बिल्कुल वैसा ही महसूस कर रहा है, मेरा दिल भी बिल्कुल उस रेनबो की तरह है। My heart is gladder than all these because my love is come to me. और अभी तक तो पोइट जो है वो अपने दिल को बाकी सारी चीज़ों से कंपेयर कर रही थी कि इस तरह से मैं खुश हूँ, लेकिन अब पोइट कहती है कि मेरा दिल इन सभी से ज़्यादा खुश है, मैं इन सभी से ज़्यादा ग्लैड हूँ, खुश हूँ। और इसका रीज़न क्या है कि मेरा प्यार, my love is come to me, मेरे पास आ गया है। यानी मेरा लवर जो मुझसे अभी तक दूर था वो अब मेरे पास आ गया है। अब इन नेक्स्ट लाइंस में पोइटेस जो हैं वो इस दिन को सेलिब्रेट करना चाहती हैं, तो वो बता रही हैं कि इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए कैसी तैयारी की जानी चाहिए। Raise me a dais of silk and down, hang it with vair and purple dyes. Friends, यहाँ पोइट कहती हैं कि मुझे एक डायस यानी एक मंच खड़ा करके दो, और जो किससे डेकोरेटेड हो तो सिल्क एंड डाउन से यानी मलमल से उसे डेकोरेट कर दो, सिल्क के कपड़ों से उस मंच को डेकोरेट कर दो। और उस पर क्या हैंग करो तो वेयर। वेयर का मतलब होता है फ्रेंड्स, स्क्विरल के फर को वेयर कहा जाता है, और जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होता है। तो यहाँ पर पोइटिस कह रही हैं कि उस मंच पर वेयर को टांगो और साथ ही पर्पल डाइज से उसे पूरी तरह सजा दो। फ्रेंड्स, पर्पल को एक रॉयल कलर माना जाता है, तो यहाँ पर पर्पल से सजाने का मतलब है कि पोइटिस यहाँ पर रॉयल्टी को भी दिखाना चाहती हैं। तो पोइट कह रही हैं कि एक मंच खड़ा कर दो और उसे डेकोरेट कर दो सिल्क से, फर्श से और साथ ही पर्पल कलर से। Carve it in doves and pomegranates and peacocks with a hundred eyes.
और साथ ही उस पर कार्विंग करनी है, उस पर नक्काशी करनी है किन चीज़ों की, तो डव पक्षी की, पोमीग्रेनेट्स यानी अनार के फलों की, और साथ ही पिकॉक्स की, ऐसे पिकॉक्स जिनकी सौ आँखें हों। इस तरह की ब्यूटीफुल डिज़ाइंस बनाने हैं कहाँ पर, तो उस मंच पर, उस डायस पर जिस पर ये पोइटेस इस दिन को सेलिब्रेट करना चाहती हैं। Work it in gold and silver grapes, in leaves and silver fleurs de lis. यानी यहाँ पर पोइट कह रही हैं कि उस पर क्या करो तो गोल्ड और सिल्वर के ग्रेप्स लटकाओ। यानी पोइट कह रही हैं कि नकली अंगूरों से स्टेज को सजाना है, लेकिन वो नकली अंगूर किसके होंगे, तो सोने के और चांदी के। और साथ ही वहाँ पर लीव्स भी लटकाने हैं, वो भी इन्हीं मेटल्स के होंगे, गोल्ड और सिल्वर के लीव्स होंगे और साथ ही सिल्वर फ्लेयर डी लिस होंगे। फ्रेंड्स, फ्लेयर डी लिस जो है वो फ्रांस का एक तरह से कहें तो राज चिन्ह माना जाता है और रॉयल्टी का सिंबल है ये। तो पोइटेस चाहती हैं कि इसे भी उस मंच पर लगाया जाए और साथ ही वहाँ पर बहुत सारे डेकोरेशंस हों, इतने सारे डेकोरेशंस जो पोइटेस ने कहे हैं, तो एक तरह से कहा जाए तो इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए बहुत ही लैविश और रॉयल तैयारी है पोइटेस की। Because the birthday of my life is come, my love is come to me. क्योंकि मेरे जीवन का जो जन्मदिन है वो आज आया है, और क्यों आया है, क्योंकि मेरा लव, मेरा जो लवर है वो मेरे पास लौट कर आया है। यानी चूँकि मेरा प्यार मेरे पास लौट कर आया है तो आज के दिन मेरे लिए एक नई शुरुआत हुई है, मेरा नया जन्म हुआ है और आज के इस दिन को मैं अपने Birthday की तरह सेलिब्रेट करना चाहती हूँ। तो इसलिए सभी लोग तैयारियाँ करो, मंच बनाओ, उन्हें डेकोरेट करो, क्योंकि आज ही मेरा Birthday है। और फ्रेंड्स, इसी के साथ ये पोएम ख़त्म हो जाती है। फ्रेंड्स, पोएम में पोएट ने किस तरह से अपने लव और पैशन को दिखाया है कि किस तरह अपने लवर से रीयूनाइट होने के बाद उनके लिए उनकी ज़िंदगी का मतलब बदल गया है और वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं और खुश हैं और अपनी इस खुशी को वो किस तरह से सेलिब्रेट करना चाहती हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी Christina Rossetti की पोएम A Birthday.